अगर सस्पेंस थ्रिलर फ़िल्में देखना पसंद है, वो भी बॉलीवुड की तो भैया एक नाम आपने ज़रूर सुना होगा। कहानी, ये उन गिनी चुनी फ़िल्मों में से एक है जो किसी भी चालाक इंसान का घमंड तोड़ सकती है। आँखों में आँखें डाल के झूठ बोलती है ये फ़िल्म और हम बड़े प्यार से उल्लू बनते चले जाते हैं। लेकिन ये बंदा याद है आपको, अपनी हीरोइन की जान लेने आया था और बदले में ऑडियंस को अपना फ़ैन बना के चला गया। सच सच बताना, तब दिमाग में ख्याल आया था ना, काश इस बंदे की बैक स्टोरी सुनने का मौका मिलता, अगर इसके ऊपर फ़िल्म बन जाती तो मज़ा आ जाता। तो बस आपने बोला और दुआ कबूल हो गई। bob biswas on ZEE5 पधार चुके हैं। बस चेहरा थोड़ा सा बदल गया है, लेकिन कांड पहले से भी खतरनाक और डरावने हैं। अपना हीरो वापस आया है एक एक्सीडेंट के बाद पूरे आठ साल कोमा की वजह से हॉस्पिटल को बाय बाय बोल के। बस दिक्कत छोटी सी ये है कि बॉब का दिमाग भुलक्कड़ बन गया है। जी हाँ, बंदे की याददाश्त गायब हो चुकी है, जैसे मान लो ये आज ही पैदा हुए हैं। पुराने लोग भी नए से लगते हैं और नए वालों से एकदम एलियन जैसी फीलिंग आती है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट लेकर आते हैं ये दो बंदे जो बॉब पे दिन से रात तक चौबीस घंटे नज़र रखते हैं और अचानक एक शाम कार में किडनैप करके उसकी मुलाकात एक कड़वे सच से कराते हैं। दरअसल bob biswas कोई मामूली इंसान नहीं है, ये एक चलती फिरती किलिंग मशीन है, एक ऐसा सीरियल किलर जिसका निशाना आज तक कभी खाली नहीं गया। जैसे क्रिसमस में सेंटा बच्चों को गिफ्ट बांटते हैं, अपना बॉब बच्चा हो या बूढ़ा सबको गिफ्ट में मौत बांटता है। और अब बारी है बॉब की काम पे वापस लौटने की, जो एक लौता रास्ता है अपनी खोई हुई यादों को वापस पाने का, जिसके बाद क्या सच है क्या झूठ उसके ऊपर से धीरे धीरे पर्दा हटना शुरू हो जाता है। देखो बॉस, फ़िल्म मजेदार है क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट काफी नया है, ओरिजिनल एंड दमदार। ना तो ये किसी साउथ फ़िल्म का रीमेक है और ना ही बायोपिक बना के पैसा छापने का शॉर्टकट। सबसे आसान होता है किसी भी कहानी में हीरो विलन के बीच में से एक साइड चुनना, लेकिन जब हीरो ही विलन है और विलन ही हीरो तो फिर आप साइड लोगे किसकी? एक ऐसा बंदा जो सिर्फ टाइम पास के लिए लोगों की जान लेता है और तड़पा तड़पा के उनको नर्क यात्रा पे भेजता है, वो किसी कहानी का हीरो कैसे हो सकता है? एक नेगेटिव कैरेक्टर को सेंटर पे डाल के उसके चारों तरफ पॉजिटिव कहानी लिखना, इसको बोलते हैं टॉप लेवल की क्रिएटिविटी, जिसकी जरूरत बॉलीवुड को फिलहाल सबसे ज्यादा है। दूसरा कमाल है डायरेक्शन का, मतलब किसी इंसान की ट्रेजेडी में कॉमेडी ढूंढकर बाहर निकालना, ये सबसे कठिन काम होता है। इधर ताज़ा ताज़ा लाल खून पड़ा है और आपसे हँसी कंट्रोल नहीं हो रही, मतलब किसी की मौत को भी लाफ्टर चैलेंज में बदल देना, ये चीज़ फिल्म को स्पेशल बना देती है। डायरेक्शन का एक कमाल ये भी है कि ये फिल्म पूरे दो घंटे ऑडियंस को कहानी में हीरो की जगह खड़ा होने को मजबूर कर देती है। पूछो कैसे? क्योंकि वो बेचारा मेमोरी लॉस का शिकार धीरे धीरे एक एक चीज समझता है, वैसे वैसे हम भी सब कुछ सीखते जाते हैं। उसकी आँखों से दुनिया को समझना, फिर कौन अच्छा है कौन बुरा उसके बारे में फैसला करना। इससे होता यह है कि आप bob biswas के कैरेक्टर में खुद को देखने लग जाते हो और फिल्म की कहानी से पर्सनली जुड़ जाते हो। तो बॉब की फीलिंग आपकी फीलिंग, आपकी फीलिंग बॉब की फीलिंग। लास्ट में आते हैं सरप्राइजेस, मतलब ऐसे ऐसे ट्विस्ट एंड टर्न जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। वो कैरेक्टर जो आपको लगेगा ये एंड में मास्टरमाइंड निकलेगा, वो अगले सीन में खत्म, फिनिश। और वो जिस पे तरस आता है या बाहर से एकदम शरीफ भोले भाले मासूम इतनी जल्दी रंग बदलते हैं कि आपके होश उड़ जाएंगे।
एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड, इस फिल्म में ऐसा कुछ नहीं है जो हो नहीं सकता। कोई भी टपक जाएगा या कोई भी अमर हो जाएगा, आप जो सोचोगे वो तो बिल्कुल नहीं होने वाला, शर्त लगा लो। अभी सीधा Abhishek Bachchan, क्या मस्त कलाकार है ये बंदा, एकदम सॉलिड परफॉर्मेंस। जो कमबैक किया है अभिषेक ने पिछले कुछ टाइम में, सच बोलूं ये बॉलीवुड के सबसे अंडररेटेड एक्टर बन गए हैं। बॉब का कैरेक्टर ऑलरेडी शाश्वता सर प्ले कर चुके थे कहानी में और वो लेजेंड हैं, उनके कैरेक्टर को दोबारा प्ले करने के लिए हिम्मत चाहिए। लेकिन अभिषेक ने पूरी कोशिश की है कि आपकी यादों से वो पुराना चेहरा परमानेंट गायब हो जाए और बॉब की जब जब आपको याद आए तो सिर्फ ये चेहरा आपके दिमाग में प्रकट हो जाए। बंगाली एक्सेंट से लेकर एक अनयूजुअल ट्रांसफॉर्मेशन, फिर सीरियस डार्क कैरेक्टर में खुद को एज बेचारा प्रेजेंट करना, इतना कठिन रोल जूनियर बच्चन हंसते हंसते खेल गए, दिल से रिस्पेक्ट है बॉस। लेकिन सिर्फ अभिषेक नहीं, अगर घर बैठे बैठे आप फिल्म के थ्रू कोलकाता शहर पहुंच गए हो तो उसका क्रेडिट सपोर्टिंग एक्टर्स को जरूर जाना चाहिए, जिनके सीन्स छोटे हैं लेकिन नेचुरल एंड दमदार हैं। ये सब बंगाली एक्टर्स इतने परफेक्ट तरीके से कहानी में कोलकाता वाला फ्लेवर ऐड करते हैं कि लैंग्वेज हिंदी होने के बावजूद आपको ऐसा लगेगा जैसे रीजनल सिनेमा की कोई बढ़िया फिल्म देख ली हो। तो यार मेरी तरफ से बिना किसी शक के फिल्म को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स। एक स्टार दिमाग से खेलने वाले डायरेक्शन के लिए, तो दूसरा चालाकी से रिवर्स गियर में चलने वाली कहानी के लिए, तीसरा अभिषेक एंड सपोर्टिंग टीम की जबरदस्त खतरनाक एक्टिंग के लिए, तो लास्ट चौथा वाला ट्रेजेडी को कॉमेडी में बदलने वाले काफी इंटरेस्टिंग स्क्रीन प्ले के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो हाफ स्टार कटेगा फिल्म की थोड़ी सी स्लो रफ्तार के लिए, मतलब तसल्ली से देखना पड़ेगा इसको, बिल्डअप होने में टाइम लगेगा, झटपट फटाफट कुछ नहीं मिलने वाला। और हाफ स्टार bob biswas की एक्चुअल कहानी वो क्या है, बॉब सीरियल किलर बना कैसे, इसको पूरा इग्नोर मारते हुए सिर्फ और सिर्फ उसका प्रेजेंट दिखाना, कुछ सवाल अधूरे ही रह गए, इनकम्प्लीट। आगे फिल्म देखो और खुद जान लो, काफी टाइम बाद एक मस्त थ्रिलर आई है जिसको पूरी फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हो, बिना किसी टेंशन देख डालो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.